प्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर बिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 28 फरवरी 2024 बुद्वार का दिन है फालगुन महा के कृष्णपक्ष की चतूर्थी थी थी है इस दिन वरत की संकस्टी चतूर्थी रहेगी बड़ी चतूर्थी रहेगी गणेश चतूर्थी का वरत इसी दिन किया जाएगा चंद्रोदय राट को नो बज करके 26 मिनिट पर होगा चंद्रोदय होने के बाद ही चंद्रमा का पूजन करके वरत का पारना किया जाता है अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यों हो तो धनिया खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं। हरा धनिया, सूखा धनिया या फिर धने की दाल। राहुकाल जोकी दो पहर बारा बजे से शुरू हो करके एक बच के तीस मिनिट तक रहेगा। इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवब मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए। हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने एक शेत्र के पंचांग अत्वा के लेंड के अनुसार कर सकते हैं। क्योंकि राहुकाल कई शेत्रों में माना जाता है और कई शेत्रों में नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की कुम्ब राशी में वहीं चंद्रमा की दी हम बात करें तो कन्या राशी में मंगल ग्रह मकर राशी में बुद्ध ग्रह कुम्ब राशी में देव गुरू बहस्पती जो की मेस राशी में शुक् कारिक्षित्र में इनको नती और प्रगती के उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ साथ नया काम नहीं जुम्मेदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है तो खुल मिला करके इन छे राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सुर्योदय की यदि हम बात करें तो सुबह छे बच करके पचास मिनिट पर सुर्योदय होगा तथा सुर्यास साम को छे बच करके सोला मिनिट पर होगा शुब मुर्त की अगर हम बात करें तो बुधवार का दिन है और बुधवार के दिन सबसे पहला जो चोगड़ा रहता है शुब कारी करने के लिए मांगलिक कारी करने के लिए वो सुबह 6 बजे से लेके 7.5 बजे तक लाब का चोगड़ा रहेगा तथा सुबह साड़े साथ बजे से लेकर के नो बजे तक अमरत का चोगड़या रहेगा और उसके बाद सुबह साड़े दस बजे से लेकर के दो पाहर बारा बजे तक शुब का चोगड़या रहेगा और दो पहर बात तीन बजे से ले करके साड़े चार बजे तक चर का चोगडिया रहेगा शाम को साड़े चार बजे से ले करके छे बजे तक लाब का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग दिर्मित हो सकता है अब हम आपको मेस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालोगा दैनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंडेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशय पर भी मात तुपूर्ण चर्चा होगी रुके होए अटके होए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुप फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतिविदियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्रे या रिस्तेदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आप का देन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तो था आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वार्तालाब से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशीगी मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को समाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली यश भी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिकत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी हो सकती है उपाई के रूप में भर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खाकर निकलते हैं तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वज़े से स्वभाव में चर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भागवान विष्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े भुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलूँ से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिती में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गति विदियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगात कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गति विदियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुँचा सकता है बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्णु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपूर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इस्थाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिय भी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिससे आपकी चिंताएं लगभग समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबध्य कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाय के रूप में छट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद